Self-possessed का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Self-possessed का इस्तेमाल एडजेक्टिव के रूप में किया जाता है और इसका अर्थ होता है प्रशांत, स्वस्थ चित्त, धीर, शांत चित्त, शांत या विवेकी। यानी कि जो शांत होता है या अपने आप जिसका जो चित्त है वो यानी मन जिसका शांत होता है तो उसको हम Self-possessed कहते हैं। यानी कि जो शांत होता है या जिसका अपने आप पर अपने मन पर कंट्रोल होता है उसको Self-possessed कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह हमेशा इतनी शांत और आत्मनिर्भर लगती हैं तो आप कहेंगे she always seems so calm and self possessed. She always seems so calm and self possessed. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह एक आत्मविश्वासी और शांत चित्त सार्वजनिक वक्ता हैं तो आप कहेंगे she is a confident and self possessed public speaker. She is a confident and self possessed public speaker.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।